मेरी अती प्रियू, प्रभु येश्यू के नाम से मैं आपको अभिवादन करता हूँ जहा को आप देख रहे हैं ना, बहुती सुन्दर जगा है समुन्दर की लहरें आते हैं लेकिन यहां पर समुन्दर जैसे दिखाए नहीं पड़ता एक चोटे से कुंआ का समा लगता है, लेकिन एक समुन्दर की लहरों को देखने के वक्त हमें बहुत अच्छा लगता अमेरीका में किसी भी दिसा में देखियेगा, बहुत सुन्दर है अमेरीका में बहुत सारे स्टेट पाए जाता है ना, उसमें आपके लिए प्रचार करूँगा परमेशिर की वचन पर ध्यान देंगे वचन 86 अद्धिहाई का पांचवा वचन में दावुद नाम के प्रभु का दास सुन्द डंग से दुआ करते हमें उस दुआ से सीखने की अवशक्ता है क्यूंकि है प्रभु तु बला और चमा करने वाला है और जितने तुझे पुकारते हैं उन सबों के लिए तु अती करुणा में है वो परमेशिर को अच्छी तरह से समझ के काम किया और प्रातना किया तु बला है और सब को चमा करता है परमेशिर की गुनों को उसकी सुभाव को अच्छी तरह से जान के उसने प्रातना किया हम भी परमेशिर की सुभाव को उसकी गुनों को जान के प्रातना करने से आसिस है प्रभु बला है वो बला ही करता है आपका जीवन में भी वो बला ही करेगा आपने कुछ बलाही के लिए प्रातना किया ना जैसे ही प्रबू उसको सुनके आपका जीवन में बलाही करेगा कभी कभी हमारे जीवन में कुछ परस्तियां ऐसे आते हैं उस परस्ति के चलते कभी कभी हम गुसा करते हैं गुसा करके पाप करते हैं लेकिन कहते हैं परमीश्वर कर संतान है हम जिस दुनिया में रहते हैं इस दुनिया में तो पाप बरावा है इसलिए इस दुनिया से अलग से हम कभी भी रह नहीं सकते हैं जरूर पाप तो हम पर हमला करेगा लेकिन उस पाप का प्रबाव अमारे जीवन में कभी भी अंदर आने के लिए जगा नहीं देना है। चमा करेगा अन गिनी तो चमा करता लेकिन हमें बार बार अपराद करके चमा को नहीं मागना है। हमारे से गलती हुई है। आपसे चमा मांगता है करके प्रभू चमा मांगें वो चमा करता है। जो कोई ये शुक के पास आके दुआ करते हैं परमेशर उनको अमेशा चमा करते हैं। इसलिए हम आननी तो हो सकते हैं। इसलिए प्रते दिन परमेशर के साथ चलने की अनबों में अमया ना है। परमेशर आमें चमा कीजिए मांगें जब आप गलती करते हैं। उसी वक्त प्रभू के पास आके यदि आप चमा मांगने से परमेशर पूरे दिल से आपको वो चमा करेगा। आज भी परमेशर से आप चमा मांगें। पाप से दूर रहने के लिए दुआ कीजिए प्रभू आपको सुरचित रखेगा। हे यशू अमेशर तू चमा करता है। आज भी मेरे अपरादों को तू चमा करके और हम पर तू दया करना है परमेशर। यशू के नाम में आमें आमें।